हाँ जी नमस्कार, जय हिंद। स्वागत करता हूं आपका मेरे YouTube channel government job Rajasthan पर। इस चैनल के माध्यम से मैं rajasthan सरकार की समस्त वैकेंसी की अपडेट है वो प्रोवाइड करवाता हूं। आज के इस वीडियो में ऐसी एक नई वैकेंसी की चर्चा है वो हम करने वाले हैं। बिल्कुल आपके सामने एक नई वैकेंसी की विज्ञप्ति आ गई है भाई। कितने इसमें पद है, क्या योग्यता है और कौन-कौन सी जो इसमें आयु सीमा या साथ में जो अपना सिलेबस है ये रहने वाले हैं, ठीक है। तो इन सारे मुद्दों को लेकर डिटेल से चर्चा करेंगे भाई। विस्तृत विज्ञप्ति आपको इस वीडियो के माध्यम से मैं बताने वाला हूँ। कौन-कौन इसमें आवेदन यानी योग्यता वाला है वो इसमें आवेदन कर सकता है, उसको लेकर भी चर्चा करेंगे। तो बिल्कुल स्टार्ट करते हैं वीडियो। कौन सी भर्ती आई है भाई, बिल्कुल किस विभाग में है, तो पहले बात बता देता हूँ, rajasthan राज्य प्रदूषण मंडल में, ठीक है। rajasthan राज्य प्रदूषण मंडल में ये भर्ती है वो आई है भाई। बात करूं पद, तो पद को लेकर भी डिटेल से बताऊंगा, साथ में आयु सीमा इसमें क्या रहने वाली है उस पर भी चर्चा करेंगे, साथ में योग्यता क्या रहेगी उसको भी देखेंगे और सिलेबस के बारे में भी जानेंगे भाई। तो स्टार्ट कर लेते हैं अपना वीडियो, ले चलता हूं आपको विस्तृत विज्ञप्ति पर। बिल्कुल आपके सामने है rajasthan राज्य प्रदूषण नियंत्रण मंडल की ये विज्ञप्ति है, ठीक है। इसमें कौन कौन से पद आए हैं, तो इसमें बिल्कुल तीन पद है भाई अलग अलग, ठीक है। इसमें एक है विधि अधिकारी द्वितीय, एक है कनिष्ठ वैज्ञानिक अधिकारी और तीसरा है कनिष्ठ पर्यावरण अभियंता। तीन प्रकार के इसमें पद आए हैं, जिनकी अगर मैं बात करूं कितने इनमें पद आए हैं अलग अलग विभाग में, तो विधि अधिकारी के दो पद है भाई, ठीक है। वही बात करें कनिष्ठ वैज्ञानिक अधिकारी जेसीओ के गुणसाठ पद, ठीक है, बहुत अच्छे पद है भाई। कनिष्ठ पर्यावरण अभियंता के कितना तिरपन पद, ठीक है। तो इस प्रकार है वो इसमें पद है वो देखे गए हैं। इसमें आप आगे देख सकते हैं गैर अनुसूचित क्षेत्र यानी कि नॉन टीएसपी और टीएसपी के अलग अलग डिवाइड किए गए हैं भाई, category wise S C S T MBC जो भी अपने ओबीसी रहते हैं पद, उनके आप डिटेल्स है वो देख सकते हैं। अगर आप ये पूरी विज्ञप्ति डिटेल से देखना चाहते हैं तो बिल्कुल इसका लिंक है वो मैं अपने जो है टेलीग्राम चैनल का कमेंट बॉक्स में डाल दूंगा, तो वहां से आप इसका विस्तृत भी विज्ञापन है वो देख के बिल्कुल आप अपने जो है कैटेगरी वाइज इसके पद है वो देख सकते हैं भाई। आगे बात कर लेते हैं शैक्षणिक योग्यता की, ठीक है। इसमें शैक्षणिक योग्यता क्या रहने वाली है भाई। शैक्षणिक योग्यता वैसे तो इंग्लिश में दे रखी है भाई, थोड़े पढ़ने में दिक्कत आ सकती है क्योंकि इंग्लिश में थोड़ा बोलने में थोड़ा टाइट है भाई। इसमें पहला है लॉ ऑफिसर सेकंड, यानी कि जो विधि अधिकारी है उसकी योग्यता क्या है, तो इसमें आप must be a law graduate from a university, यानी कि आपको किसी जो यूनिवर्सिटी है वहां से लॉ ग्रेजुएट लॉ की डिग्री आपके पास है वो होनी चाहिए भाई। मेन मुद्दा यही है, जो अपना विधि अधिकारी है उसके लिए आपके पास लॉ की जो है डिग्री होनी चाहिए, ठीक है। अगला कौन सा था अपना, अगला जात अगला है भाई जूनियर साइंटिफिक ऑफिसर, ठीक है। इसके लिए आपके पास जो है फर्स्ट क्लास एमएससी या एमएस कौन सी ब्रांच में होनी चाहिए, तो केमिस्ट्री सोइल यानी कि जो ये रसायन मृदा होगी शायद उस साइंस में हो, इन्वायरमेंटल साइंस, और दूसरा तीसरा है माइक्रोबायोलॉजी, ठीक है। आफ्टर बीएससी बीएससी यानी आफ्टर बीएससी बीएस के पास अगर आपके पास ये डिग्री है वो भी आपके पास अगर एक जो अपनी यूनिवर्सिटी होती है भाई जो अपने इंडिया के लॉ के अनुसार उसके मतलब माध्यम से अगर आपने की है तो आप इसके लिए फॉर्म है वो अप्लाई कर सकते हैं। तीसरा है भाई जूनियर इन्वायरमेंटल इंजीनियर, ठीक है, जेईई, इसमें क्या है, MTech ME degree in environmental engineering, ठीक है, आपके पास कौन सी एमटेक एमई होनी चाहिए, उससे पहले आपने क्या कर रखी हो, बीटेक बीई डिग्री, ठीक है, तो ये डिग्री अगर आपके पास है तो आप इसका फॉर्म में भर सकते हैं, ठीक है। अगला नोट लिखा है, if a class division is not award minimum of साठ percent mark in aggregate shall be considered equivalent to first class division, यानी कुल मिलाकर आपके पास साठ परसेंट है वो होनी चाहिए भाई, ठीक है, इनमें। अगला है पे, पे बैंड या पे यानी वेतनमान आपका कौन सा रहने वाला, बिल्कुल ये बहुत महत्वपूर्ण है भाई, यानी कि वेतन का आपको पहले से पता होना चाहिए। राज्य सरकार द्वारा दिए सातवें वेतन आयोग के अनुसार विधि अधिकारी द्वितीय का वेतनमान पे मैट्रिक्स लेवल बारह का होगा भाई, और कनिष्ठ वैज्ञानिक अधिकारी का वेतन पे मैट्रिक्स लेवल इसका भी बारह है, तथा कनिष्ठ पर्यावरण अभियंता का वेतनमान पे मैट्रिक्स लेवल टेन का होगा भाई। तो किसका पे मैट्रिक्स इसका अलग है भाई, ठीक है, जो अपना कनिष्ठ पर्यावरण अभियंता है उसका कौन सा है, तो पे मैट्रिक्स लेवल टेंथ रहेगा, बाकी कनिष्ठ वैज्ञानिक और विधि अधिकारी के पे मैट्रिक्स लेवल बारह रहेंगे, ठीक है, ये अपना वेतन हो गया। और साथ में आयु सीमा की बात कर लेते हैं भाई, बहुत महत्वपूर्ण है, आयु सीमा क्या रहने वाली है, ठीक है, तो दिनांक एक एक दो हजार चौबीस को अट्ठारह वर्ष, क्या अट्ठारह वर्ष की आयु है वो प्राप्त कर चुका हो तथा चालीस वर्ष का नहीं हुआ, यानी कि आपकी जो आयु सीमा है वो अट्ठारह से लेकर चालीस वर्ष इसमें रखी गई है भाई, ठीक है। और राष्ट्रीयकरण यानी कि आप भारत के नागरिक हो, ये तो सबको पता है भाई, भारत के नागरिक ही हो, ठीक है। अनुसूचित क्षेत्र के अभ्यर्थियों के लिए विशेष निर्देश, ये अलग अलग आपको जो अपना कैटेगरी वाइज छूट भी है, देख सकते हो आप, जैसे पांच साल की अपने जो अनुसूचित जनजाति, पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग, इनको पांच वर्ष की छूट है वो दी गई है, ठीक है। सामान्य वर्ग की महिला अभ्यर्थी को पांच वर्ष की छूट दी गई है। तो इस प्रकार इसमें एज में छूट भी है, यानी कुल मिलाकर आप पैंतालीस से पचास साल के अगर भी हो तो भी आपको ये भर्ती है वो बिल्कुल आप इसका फॉर्म है वो अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। एज का यही क्राइटेरिया है वो रहने वाला है। योग्यता एज पर हमने चर्चा कर ली, आगे आगे क्या बचा भाई, अब चयन प्रक्रिया क्या रहने वाली है, बिल्कुल बहुत महत्वपूर्ण है, किस प्रकार इसमें चयन होगा। तो अभ्यर्थियों का चयन प्रतियोगी प्रतियोगी परीक्षा के माध्यम से किया जाएगा। ये परीक्षा केवल ऑनलाइन आयोजित है वो की जाएगी भाई, आपका ऑनलाइन एग्जाम है वो होने वाला है, और जिसके संबंध में विवरण मंडल की वेबसाइट पर आपको यथा समय प्रकाशित, यानी कि वेबसाइट आप विजिट करते रहिए, वहां पर आपको इसकी जानकारी भी मिल जाएगी भाई। परीक्षा का स्थान एवं तिथि, बिल्कुल परीक्षा स्थान एवं तिथि यथासंभव वेबसाइट पर प्रकाशित कर दी जाएगी, ठीक है। अभी इसके बारे में कोई चर्चा है वो नहीं की गई है, जैसे ही इसकी जो डिसाइड की जाएगी तो वो आपको वेबसाइट पर मिल जाएगी भाई, ठीक है। परीक्षा तिथि, आवेदन की अवधि, बिल्कुल ये भी आपको ध्यान में रखना है, अठारह दस।
18 अक्टूबर से इसके आवेदन है वो स्टार्ट हो रहे हैं भाई और 17 नवंबर तक चलेंगे। कब तक चलेंगे भाई? 17 नवंबर 12 तक। 18 अक्टूबर से 17 नवंबर तक, यानी कि एक महीने का लगभग आपको समय वो मिलने वाला है। इसका फॉर्म है वो आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। साथ में आवेदन की प्रक्रिया आप इसकी साइट आपको देख रखी है, बिल्कुल। ऑनलाइन आवेदन करने के लिए अभ्यर्थी को मंडल की वेबसाइट एच टी टी पी बिल्कुल environmental rajasthan dot government dot I R V ये आप साइट देख सकते हैं। इस वेबसाइट पर जाकर आपको ऑनलाइन आवेदन है वो करना है भाई, ठीक है। उस पर आपको इसके जो भी डॉक्यूमेंट मांगे जाते हैं आपसे वो वहां पर सबमिट करने हैं भाई, ठीक है। परीक्षा शुल्क, इस भर्ती परीक्षा के लिए किसी भी प्रकार का कोई भी शुल्क दे नहीं है, ये सबसे बड़ी बात है भाई। ये भर्ती आपके लिए बिल्कुल फ्री रहने वाली है, आपको कोई भी आवेदन का चार्ज है वो नहीं देना होगा भाई, ठीक है। तो ये भी एक अच्छी खबर है भाई, बिना शुल्क के ये भर्ती है वो रहने वाली है, ठीक है। परीक्षा का पाठ्यक्रम एवं परीक्षा की योजना, अब आपके सामने सिलेबस दे रखा है। लो ऑफिसर सेकंड सिलेबस क्या है, तो ये आपके सामने इसका सिलेबस आप पीडीएफ में डिटेल से देख लेना भाई, क्योंकि इसमें बहुत लंबा चौड़ा दे रखा है और साथ में थोड़ा इंग्लिश में रह गया, वरना मैं थोड़ा आपको बता भी देता। बाकी आप ये देख लेना। पार्ट बी इसमें क्या दे रखा है, paper subject part A part B, कुल मिला के ये आपको दे रखे हैं नब्बे मिनट दो सौ पच्चीस जो अपने मार्क्स लेने वाले हैं। क्वेश्चन इसमें साठ और पंद्रह, यानी कि ए भाग में साठ है, बी में पंद्रह है। ये आप डिटेल से भाई और पढ़ लेना, ठीक है, तो आपको अच्छे से और समझ में आ जाएगी। नहीं अलग अलग दे रखे हैं भाई उसमें, यानी कि जो अपना जूनियर इन्वायरमेंटल है इसमें भी अलग अलग आपके पद के अनुसार लगभग वही साठ और पंद्रह क्वेश्चन का तीनों में दे रखा है भाई। ए भाग में आपके साठ क्वेश्चन है और बी भाग में पंद्रह क्वेश्चन है। समय आपके पास नब्बे मिनट है, ठीक है। अति महत्वपूर्ण बिंदु, बाकी ये महत्वपूर्ण बिंदु है बिल्कुल दिए गए हैं, ठीक है। तो यही थी मेन मेन चीजें। तो बात करूं इस भर्ती को लेकर तो बिल्कुल बहुत अच्छा मौका है भाई, बिना आपको जो अपनी आवेदन शुल्क है उसके ये भर्ती में भाग लेने का मौका मिल रहा है। तो जल्दी से इसका फॉर्म है, इसकी जो अपनी ऑफिशियल वेबसाइट है वहां पर जाके वो आपको सबमिट करना है। और रही बात इसकी डिटेल चर्चा या डिटेल जो भी आपको और जाननी है तो इसकी विज्ञप्ति मैं बिल्कुल अपने टेलीग्राम चैनल पर डाल रहा हूँ, कमेंट में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर जाकर आप विस्तृत विज्ञप्ति और देख लें। उसके बाद है उसका आवेदन है वो भाई जल्द कर दे। हालांकि अभी इसके आवेदन स्टार्ट नहीं हुई है, अठारह तारीख से इसके आवेदन है वो स्टार्ट होने वाले हैं, तो अभी आपके सामने समय पड़ा है, तो जल्दी से इसका आवेदन है वो करे भाई। बाकी आगे कोई और चर्चा होगी इस वैकेंसी या अन्य rajasthan की वैकेंसी से तो इस चैनल के माध्यम से मैं आपको और सूचना है वो दे दूंगा। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, राम राम सभी को।